थे अर्लो यूट्यूब इस स्टाइब उफ्सक्राइंग्त स्टासुटेट Six lix logging के बारे में डिटेईल करने वाले है आज हम जानेंगे कि क्या होता है कायि lane जो है यह थे अगर हम बात करते हैं तो उनके लिए इतना जादा फेवरेट ऑपरेटिंग सिस्टम क्यों है काली लाइनिक्स का हिस्ट्री जानेंगे कब से काली लाइनिक्स से स्टार्ट हुई थी इसमें बेसिकली कौन-कों से टूल्स का में इस्तमाल करते हैं हैकिंग करने के लिए ए अब फॉरेटिंग बेस्टेमाल करने में तो चलिए बिनगे जरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं इसका मतलब क्या है आपने और वीडियो में यह सब बताया थे हैं कि यह आज आपको बताता हूं डैबियन जो था एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम था जो कि लाइनिस करनल का इस्तमाल करता था ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम था जो कि लाइनिस करनल का इस्तमाल करता था करनल क्या होता है करनल आपके हार्डवेर के बीच में और आपके सिस्टम के जो सौट्वेर है उसके बीच में आप ये बोल सकते हैं एक interface का काम करता है या उसको resource को allocate कर ने का काम करता है kernel kernel बहुत main part बेंट करता है operating system में अगर आपको kernel नहीं पता क्या होता है तो मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाई थी और यहां से आया इसका यान नाम इयां तो वाइफ की वाइफ का नम डेबरा फा तो डेबरा और इन इन तोनों को मिलक वर्ड बना Debian, तो Debian Word यहां से आया, ओके, is that clear? तो Debian Word यह बताता है कि इत्रेपर शुटा बोस इफेशनच मेंचा सो ऑपरेटिन सिस्टम को जो गरूप जो मेंटेम करता है इसको एक तो उपरेटिन सिस्टम होता है, और डूसरा गरूप करते हैं वो डैबन के लाता है इस जैक्ड कहां से और डैबन का मतलब होता गया यह आपको समझ हमाच तो यह होता है इसलिए इसको बॉल जाता है काली लेनिक्स अब यानि कि जो डैबनी सर्परेंग सिस्टम का सिस्टम तो लाइनिज के डिराइब करा है लाइनिस के डिस्ट्रिब्यूशन है मल्टीपल अभी कुछ अभी हम मौने वीडियो लाएंगे लाइनिस के पूरा स्टार्ट प्रेलिस परेट बात हुए तो यहीं लाइनिस की अलगरा है अब लाइनीक्स क्या है लाइनेक्स के सिस्तेंग करने के लिए यह आपको समझ मुझें आहई उप्रेटिंग सिस्टम helder में फंडेट Why or in सिस्ट्री औफ एंसिव सिक्यॉर्टी में इसको डेवलप कर रहा था जो कि इंफ टेस्टिग में काम करती है जी टेस्टिंग में काम करती ह admitted को इंटरेशनल कंपनी है जो कि IT security में काम करती है अब है तरिसरा पॉइंट इट वस डेवलेट बाए मैची अराउनी एंड डेवियून के रंस ऑफेंसेव सिक्योर्टी तुरू दरी राइट ऑफ बैक ट्रैक अब काली लाइनिक्स के पहले क्या चलता था पेनरेशन टेस्ट बहुत इस्तमाल होते छहां पहले बाद में इसको रिडिएक कर दिया गया और और कहले लाइनिक्स रहीं आया था तो करनल और टिंग लाइनिक्स में से करनल का के और टिंग लाइनिक्स का लाइए तो वहां से वाड़ा है काली आपको सब्सक्राइब आप यहां पर एक पॉइंट में कह रहा है रिलीज वन एर लेटर एक साल बात का लिन से इंट्रड्यूस हुआ काम स्टाट हुआ घ्राइक को रिराइट करने का काम स्टाट वंडर बारा में और रिलीज रुजन वर्जन 1.0 अब हम बात करते स्के के requirement कि अगर आपको काली लेनिस को इंस्टॉल करना है तो आपको कौन कौन से उसके requirement होनी चाहिए तो requirement कुछ यह है जो recommend है यानि कि जो recommended hardware specification काली लेनिस के वह पहला है कि 20GB आपको hard disk space होनी चाहिए आपके system में 20GB का hard disk space होना चाहिए है minimum 2GB की RAM होनी चाहिए ठीक है 2GB RAM तो minimum है और तीसरा के है यह 32 bit का आपका system architecture 64 bit का है दोनों पर चल जाएगा ठीक है ऐसा को mandatory होना चाहिए 32 bit और 64 bit दोनों में काम करेगा लेकिन 20GB की hard disk और 2GB RAM तो होनी ही चाहिए क्योंकि जो काई Linux है के अंदर आप tools का इस्तमाल करेंगे तो बहुत ज्यादा CPU करता है तो वहां पर आपको क्या करना पड़ेगा वहां पर आपको फिर कंप्रमाइस करना पड़ेगा system बहुत करेगा इसलिए आपको minimum इतनी requirement वर स्टम में होनी चाहिए अब बात करते हैं इसके फीचर्स की काई Linux है डेडिकेटर प्रोजेक्ट सेट असाइड ओफ कंपैटिबिलिटी एंड पोर्टिंट इंड्रोड डिवैस काल नेट काली हंटर क्या इस्तमाल हम कर सकते हैं अगर आपके वास कंप्यूटर नहीं है तो आप अपने एंड्रोइड मोबाइल में भी काली इंटर का स्तमाल करके हैं काली नेट इंटर उसके लिए आपको अपने डिवाइस में डाउनलोड करना पड़ेगा अगर आपका अंडरोइड डिवाइस रूट नहीं है अनूटेड है तब भी आप इसको स्तमाल कर सकते हैं काली लैनिक्स में 600 प्लस टूल्स हैं जो आपको प्रेशन टेस्टिंग के लिए इस्तमाल में ले सकते हैं आप 600 प्लस यानिकी इतने टूल्स हैं जो आप इस्तमाल कर सकते हैं उसमें एक उपक्यूपन सोर्स है वो इसलिए आप फायदा ही मिलता है आप इसको अपने इसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं जैसा विंडोस टैन लाइक कि आपको दिया वैसे यूज करने बट खाये इसको कस्टमाइज कर सकते हैं कैसे करते हैं वह बात की वीडियो में अगर कभी इतनी रिक्वार्मेंट हुई यहां आपको दिखाउँगों कि स्थरुसर्ट में सपोर्ट मिलता है मल्टीपल लेंग्वेंज समें मिलती अब विंडोस कंपैटिबिलिटी का यहाँ पे नया जो रिलीज हुआ था इसमें कि अधर विंडो यह हम इसको अगर आप काई रैनिक को बीना अपना अपरेटिक सिस्टम चेंज करें इस्टॉल करना चाहते हैं यह फिल लाइनिक्स की कमांड चाहते हैं बीना अपरेटिंग इस नब चला रहें बटाव में लाइनिस के अजिंशल कमांड चाहते हैं तो आप विंडोस सब सिस्टम फॉर लाइनिस का इस्तेमाल करके लाइनिस बाइनरी एक्जेक्यूटिवल स्को विंडोस उपरेटिस सिस्टम बेरन कर सकते हैं ती बहुत अच्छा फीचर है लाइक लेकिन कुछ बेसिक एजांपल आपको देता हूं कौन को से टूल से एक राक एंजी टूल मिलता है आपको समय वाइपा है कि इस्तेमाल करते हैं पास्वर्ड रिकवरी के लिए वायर्शार के नेटवर्क मानिटरिंग के लिए जॉन दरी पर है पास्वर्ड क्राकिंग हम इसतेमाल करते हैं से मिल्टीप टूल से लेकि vähän लकूंपल दोगा हुए तो यह था खाले इंसके पूर्डूर्युल में आपको बताया कि क्या क्या है इसका पुरीं पक्या इसकार से इसको क्रेट स्ञेंे कि आपका इस्तेम कर सकते हैं लेकिन अगर हम अभी आधिकल हगिंग में का इस्तेम करेंगे बाद में अगर आप लिए तो इतना ही मिलते हैं अगर वीडियो पसंद आई प्लीज थोड़ी सी यूए तो शेर सब्सक्राइब को चैनल को मिलता है नेक्ष वीडियो में तिल देन गुडबाए